विर्क आयरिशेर फार्म के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वाक्त है जो आज का मेन मोटीव रहेगा वो है वीडियो बनाने का आयरिशेर ब्रीड कितना टेंपरेचर सहार सकती है और सबसे पहले सभी भाईयों के निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारी वीडियो शेर कीजिए तांकि आगे से आगे सभी किसान भाईयों को इसकी डेटेल जो है वो मिलती रहें जैसा कि देख सकते हैं पहले दो-तिन दिनों से गर्मी जो है बहुत ज़्यादा पड़ रही है और जो आज का वैदर है मैं आपको दिखाता हूं हमारा चालिस डिग्री सेल्सियस खनोरी और टाइम देख सकते हैं आप इसके उपर तीन बज़ के तरताली मिंट और जो पशू है वो हमारे बहार अपना फीडिंग कर रहे है आयर्शर ब्रीड जो है ऐसी ब्रीड है जो फिस्टी डिग्री सेल्सियस ताब मांस तक ये सहार सकती ह इसको देखो गर्मी की कोई दिक्कत ही नहीं है ने तो चाली डिग्री सेल्सियस ताब मन हो तो पशू जो है नाक में से पानी निकाल निकाल कर उनका बुरा हल हो जाता है ये देखो इदर जुगाली हो रही है और इदर ये देखो काफ ये एक आंत में बिल्कूल कोने में बैठके जुगाली कर रहा है पीछे शेड़ अभी डोर बंद की हुए है ये अभी बाहर है थोड़ी बात नैचुरल हवा चल रही है वह जितनी चल रही है और ये देख लिजी आप ये ब्रीड बाई सब बिल्कूल भैंस जैसी ब्रीड है इसको किसी तरह की कोई दिक्कत ह अराक के आप भूल सकते हैं कि हमने काओ का फार्म किया है हम चाहते हैं कि पूर इंडिया में पूरे पंजाब में ये ब्रीड जो है डिवेल्प हो जाए तांकि अच्छे से अच्छे नए इसके फार्म स्थापित हो और लोगों को इसका फाइदा मिले बीचिया साब पशुओं का देख सकते हैं ये देख रही है ग्रीन फोडर और ड्राई मैटर ये ड्राई फूड खा रहे हैं बीचिया सब पशुओं पशुओं का बिल्कुल मेंटेना हाइट ब्रीड और किसी तरह की कोई दिक्कत इस ब्रीड में आती ही नहीं है ये देख रही है नॉर्मल वैदर चालिस डिग्री से ताबमार और पशुओं जो है अराम से दाना चारा खाते हुए जो की गर्मियों में एक सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि पशुओं को फीड इंटेक करवाना क्योंकि पशुओं खाते ही नहीं है हाफते रहते हैं जुगाली जुगाली नहीं होती ऐसे लार फैक्टे रहते हैं इस ब्रीड में ये दिक्कत नहीं है किसी तरह की और बीमारी विल्कुल भी नहीं है बाकी आपके सबी के सामने हैं लास्ट में फिर एक बार चालिस डिग गड़ देख लीजिए कोई बादल भी नहीं है दूप है बिल्कुल ये देखो तरफ जो है आख नहीं हो रही है थोड़ी बहुत हावा चल रही है उसमें अपना ये इंटेक ये कर रहे हैं और आपको एक और बात दिखानी थी शेड में आप देख सकते हैं उदर कोई फैन फोगर बगएरा लगा ही नहीं है तो ये देखो ये गाएं ये इदर हमारा पूल है ये वेटिंग है इनका मूड हो रहा है कि नहाके आएं ये देखो ये बड़ी आयर शायर इसका मूड बन कि ये नहाके आएं कि देखो इसकी अडर को आएटी ये सीध्या पूल में जाएगे भी ये ये देखो है पूल जो है बहुत ही जरूरी है